Hello everyone, welcome back दोस्तों, आ गया हूँ आप लोगों के लिए और एक नए वीडियो के साथ। और क्या आप लोग एक अच्छा बजट स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे आज के वीडियो को पूरा देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टॉप फाइव के ऐसे बेस्ट बजट स्मार्टफोन्स के बारे में जो आप लोगों को अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ पे देखने को मिलेंगे। और दोस्तों हमने अपने इस वीडियो को बनाने से पहले हमने इस बजट के यूजर्स के बारे में थोड़ा रिसर्च किया, तब जाके हमें पता चला इस बजट के यूजर्स को कम प्राइस में अच्छा से अच्छा स्मार्टफोन चाहिए। सो, इस चीज़ को देखते हुए हमने डिसाइड किया हमारे इस लिस्ट पे जितने भी स्मार्टफोन्स होंगे उनके अंदर कम से कम फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज तो होना ही चाहिए और कम से कम सिक्स इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले तो मिलना चाहिए। अगर फुल एच डी डिस्प्ले मिलता है तो बहुत ही अच्छी बात है। बड़ी बैटरी के साथ एक अच्छा प्रोसेसर भी देना चाहिए और कम से कम ट्रिपल कैमरा सेटअप तो होना ही चाहिए। सो दोस्तों इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने अपना लिस्ट बनाया है। तो चलिए जान लेते हैं हमारे अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ के बजट में कौन कौन से बेस्ट स्मार्टफोन्स मौजूद हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो दोस्तों नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके पास में दिए हुए बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल ऑप्शन को भी दबा दीजिए, ताकि इससे आप लोगों को हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे जब भी हम एक नया वीडियो अपलोड करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों पहले जिस स्मार्टफोन के बारे में हम बात करेंगे, अगर आपको एक परफॉर्मेंस बेस्ड स्मार्टफोन चाहिए और साथ ही साथ एक अच्छा कैमरा भी चाहिए तो इस स्मार्टफोन को आप ले सकते हैं। यह है Realme Narzo twenty. इस स्मार्टफोन पे आपको फोर जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ ग्लोरी सिल्वर और विक्ट्री ब्लू इन दोनों कलर वेरिएंट के साथ दस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है। और इसमें आपको up to two fifty six G B तक का एक्सपेंडेबल स्टोरेज का फीचर्स भी मिलता है और ट्रिपल कार्ड स्लॉट भी देखने को मिलता है। चलिए अब बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एक H D plus I P S display देखने को मिलता है। और वहीं पे बैटरी की अगर हम बात करें तो इसमें आपको सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर का ह्यूज बैटरी बैकअप मिलता है with eighteen watt fast charging और U S B type C port के साथ। अब चलिए बात करते हैं इस स्मार्टफोन के इंटरनल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो इसमें आपको मीडियाटेक का हेलियो जी एटी फाइव का प्रोसेसर मिलता है जो कि एक twelve N M based processor है और साथ ही साथ आपको एंड्रॉइड टेन ओ एस के साथ रियलमी you आई का सपोर्ट भी मिलता है। कैमरा की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको रियर कैमरा पे ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जहाँ पे आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा, आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो सेंसर भी देखने को मिलता है और एक आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी मिलता है। सेंसर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको magnetic induction sensor, proximity sensor और एक्सेलरेशन जैसे सभी तरह के सेंसर्स देखने को मिलते हैं और एक रियर फिंगरप्रिंट सेंसर और three point five M M का ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है। दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो दोस्तों हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद नहीं आ रहा है तो दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद क्यों नहीं आ रहा है, ताकि दोस्तों अगली बार हम अपने वीडियो को और इम्प्रूव कर सके।
इसके बाद दूसरे नंबर पर जिस स्मार्टफोन के बारे में हम बात करेंगे, अगर आपको बड़ी बैटरी के साथ पावर एफिशिएंट प्रोसेसर और लेटेस्ट एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम और एक अच्छा कैमरा भी चाहिए तो इस स्मार्टफोन को आप ले सकते हैं। यह है सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेल्व। ये स्मार्टफोन आप लोगों को फोर जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ ब्लैक, ब्लू और व्हाइट इन तीनों कलर वेरिएंट के साथ दस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है। और इसमें आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट के साथ अप टू वन टी बी तक का एक्सपेंडेबल स्टोरेज भी देखने को मिलता है। और वहीं पे डिस्प्ले की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का H D plus infinity V shape का डिस्प्ले मिलता है with ninety hertz refresh rate के साथ। और बैटरी की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर का एक ह्यूज बैटरी बैकअप देखने को मिलता है with fifteen watt fast charging और U S B type C port के साथ। चलिए अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के इंटरनल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन पे आपको एक्सिनॉक्स एट फिफ्टी का प्रोसेसर मिलता है जो कि एक eight N M based processor है। और साथ ही साथ इसमें आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड इलेवन के साथ one U I three point one का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। अब चलिए बात करते हैं इस स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के रियर कैमरा पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहां पे आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा, पाँच मेगापिक्सल का एक ultra wide angle camera, two megapixel का एक मैक्रो सेंसर और एक टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी देखने को मिलता है। और फ्रंट कैमरा पे आपको एट मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। और सभी तरह के सेंसर्स के साथ आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर और एक three point five M M का ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है। इसके बाद जिन दो स्मार्टफोन्स के बारे में हम बात करेंगे, अगर आपको सभी तरह के अच्छे फीचर्स के साथ साथ एक फुल एच डी डिस्प्ले भी चाहिए तो इन दोनों स्मार्टफोन्स में से आप ले सकते हैं। पहले जिसके बारे में हम बात करेंगे वह है पोको एम थ्री। इसमें आपको सिक्स जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ ब्लैक, ब्लू और येलो इन तीनों कलर वेरिएंट के साथ दस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है। और इसमें आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट के साथ up to five hundred twelve G B तक का एक्सपेंडेबल स्टोरेज का फीचर्स भी देखने को मिलता है। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंच का full H D plus I P S display मिलता है विथ गोरिल्ला ग्लास थ्री के प्रोटेक्शन के साथ और आपको सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। बैटरी की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे अभी आप लोगों को सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर का एक ह्यूज बैटरी बैकअप मिलता है with eighteen watt fast charging और U S B type C port के साथ। अब चलिए बात करते हैं इस स्मार्टफोन के इंटरनल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू का प्रोसेसर मिलता है जो कि एक eleven N M based processor है और साथ ही साथ आपको यहाँ पे एंड्रॉइड टेन ओ एस के साथ मी you आई का सपोर्ट भी मिलता है। कैमरा की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे रियर कैमरा पे आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जहाँ पे आपको अड़तालीस मेगापिक्सल के प्राइमरी कैमरा के साथ टू मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर और एक टू मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर भी देखने को मिलता है। और वहीं पे ही फ्रंट कैमरा पे आपको एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। और दोस्तों इसमें भी आप लोगों को सभी तरह के सेंसर्स के साथ साइड फिंगरप्रिंट सेंसर और एक three point five M M का ऑडियो जैक भी मिलता है। और दूसरा जो स्मार्टफोन है वह रेडमी नाइन। इस स्मार्टफोन पे आपको फोर जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ ब्लैक, रेड, ग्रीन और ब्लू इन चारों कलर वेरिएंट के साथ आपको दस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है। इसमें भी आप लोगों को ट्रिपल कार्ड स्लॉट के साथ five hundred twelve G B का एक्सपेंडेबल स्टोरेज का फीचर्स मिलता है और डिस्प्ले पे सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंच का full H D I P S display के साथ गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी मिलता है। बैटरी की अगर हम बात करें तो दोस्तों इसमें भी आप लोगों को सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिलती है with eighteen watt fast charging और U S B type C port के साथ।
और इंटरनल स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon six sixty two का प्रोसेसर मिलता है और एंड्रॉइड टेन ओ एस के साथ M I U I का सपोर्ट भी मिलता है। लेकिन दोस्तों कैमरा की अगर हम बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के रियर कैमरा पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, जहाँ पे आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, आठ मेगापिक्सल का एक ultra wide angle camera, दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो सेंसर और एक टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी देखने को मिलता है। और फ्रंट कैमरा पे आपको एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। सेंसर्स की बात करें तो दोस्तों इसमें भी आप लोगों को सभी तरह के सेंसर्स देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक साइड फिंगरप्रिंट सेंसर और three point five M M का ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है। इसके बाद सबसे आखिर में जिस स्मार्टफोन के बारे में हम बात करेंगे यह है Realme Narzo twenty A। इस स्मार्टफोन पे आपको फोर जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ विक्ट्री ब्लू और गोरी सिल्वर इन दोनों कलर वेरिएंट के साथ दस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है। इसमें भी आप लोगों को ट्रिपल कार्ड स्लॉट के साथ to fifty six G B तक का एक्सपेंडेबल स्टोरेज का फीचर्स मिलता है। और डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का H D plus I P S display के साथ गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी मिलता है। बैटरी की अगर हम बात करें तो इसमें आपको फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिलती है और micro U S B two point zero का यू एस बी पोर्ट भी देखने को मिलता है। चलिए अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के इंटरनल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको Qualcomm का स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर मिलता है जो कि एक eleven N M based processor है और साथ साथ इसमें आपको एंड्रॉइड टेन ओ एस के साथ Realme you आई का सपोर्ट भी मिलता है। कैमरा की अगर हम बात करें तो इसके रियर कैमरा पे आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जहाँ पे आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा, टू मेगापिक्सल का एक मैक्रो सेंसर और एक टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी मिलता है। और वहीं पे फ्रंट कैमरा पे आपको एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। सेंसर्स की अगर हम बात करें तो दोस्तों इसमें आपको light sensor, proximity sensor, acceleration और गायरोस्कोप जैसे सभी तरह के सेंसर्स के साथ रियर फिंगरप्रिंट सेंसर और एक three point five M M का ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है। सो, दोस्तों ये थे हमारे अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ के बजट के टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन्स। और दोस्तों इन सभी स्मार्टफोन्स का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके एक बार जरूर चेक कीजिए। और दोस्तों अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.